नमस्कार और आप देख रहे हैं पल पल हिरोईन की डिलिवरी करने जारे मा और बेटा गिरफतार 100 ग्राम हिरोईन उनके पास थी इन दोनों को पुलिस ने गिरफतार कर लिया है और सीटी थाना पुलिस ने कारवाई की है एसे जो बोले कि आरोपी महिला और उसके बेटे के खिलाब मामला दर्श कर जान सुरू करती है महिला से पता चला है कि दिल्ली से उसका बड़ा बेटा सप्लाई लेकर आता है और छोटे बेटे के साथ वह सहर में नशा सप्लाई करती है पुलिस ने दोनों को फद्यवाद के मीनी बाइपास से ग्रफतार किया है पलपल फद्यवाद से राजेश भांबू की विशे सिपोर्ट जी हां फद्यवाद के सीटी थाना से हिरोईन सप्लाई करने के आरोप में महिला और उसके बेटे को ग्रफतार किया गया है और मा बेटा बाइक पर सवार होकर के हिरोईन की डिलूरी के लिए जा रहे थे दोनों को फतेवाद के मीनी बाइक पास से पुलिस ने 100 ग्राम हिरोईन के साथ किरफ्तार किया सीटी ठाना के एसेचो सुरेंदर कमबोज ने बताया कि आरोपी मा बेटा के खिलाफ FIR दर्ज कर ली गई है दोनों को कोट में पेश किया जा रहा है और ऐसेचो ने बताया कि आरोपी माहिला से पुस्ताज में पता चला है कि उसका बड़ा बेटा दिल्ली से नसा लेकर करके आता है और यहां फतेवाद में माहिला अपने छोटे बेटे के साथ नसा सप्लाई करती है पुलिस ने महिला और उसके बेटे को बाइक पर सो ग्राम हिरोईन के डिलिवरी के साथ गिरफतार किया है यह मीनी बाइपास पर जा रहे थे दोनों के खिलाफ मामला दर्ज कर कोट ज्वारा दोनों के लिए रिमान लिया जाएगा जिसके बाद पता जल पड़ाएगा आगामी कारवाई में की और यह कहां कहां पर यह नसा डिवरी करते हैं इसे के साथ आप देख रहे हैं पलपल के विश्य सिपोर्ट एक कल मारे टीम ऐसे पर पेंदर की टीम थी मिनी बाइपास पर कड़ी दी दूब लिया है यह को बाइक पर लड़का और अवरत मिलें तो यह को चक किया मिलें इस उनके पासे सो ग्राम रोएं मरौ कई गर्तार कर लिया है अब यहां कैद कर लिया है आज माने नहले में पेज किया दाएगा इसके अलावा दो अब्योग और अंकित किये गए जिसमें एक तो तीन ग्राम इरोएन और पकड़ी गई एक स्कूथी से और दो जो कराम पकांदा पकड़ा गई बोगों लोग रहां साँ वो दिनों पतावाद करें वारे लूगों तो तो तो